हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन क्लास टेंथ की मैथ की बुक से एक्सरसाइज 7.2 का क्वेश्चन नंबर 8 है। इस video में हम आपके साथ इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आप बस इस video को अंत तक देखिए और ध्यान से देखिए ताकि आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आए। चलिए शुरू करते हैं। If A and B are minus two comma minus two and two comma minus four respectively, find the coordinate of P such that AP is equal to 3 upon 7 AB and P lies on the line segment AB. इस क्वेश्चन में मैं पहले आपको डायग्राम बना के समझाता हूं कि कहना क्या चाहते हैं। ये हमारे पास कोई लाइन सेगमेंट है, ये वाला पॉइंट है हमारा A और ये वाला है पॉइंट हमारा B। यहाँ कहीं पर कोई पॉइंट लाई कर रहा है P, ओके। तो यहाँ पर हमें इसका रेशियो दिया गया है। पहले मैं समझो, देखो ये कह रहे हैं AP का जो रेशियो है वो three over seven A B है। तो थोड़ा सा इसको सॉल्व करेंगे। We have AP is equal to three over seven A B. इसको जब इधर लाएंगे तो AP over A B is equal to three over seven. यहां से क्या पता चलता है, ये जो AP है वो थ्री रेशियो है, AB है सेवन रेशियो। अगर हम यहां पर देखें तो थ्री रेशियो ये है और ये AB जो है वो सेवन रेशियो है। तो फिर ये कितना हो जाएगा, PB कितना हो जाएगा। देखो सेवन ये है, थ्री ये है, सेवन माइनस थ्री करेंगे तो ये हो जाएगा फोर रेशियो। कितना रेशियो हो जाएगा, फोर रेशियो। ध्यान देना, आप जब इसको सॉल्व करोगे तो ये रेशियो में होगा, एग्जैक्ट वैल्यू नहीं होगा। ओके, कैसे सॉल्व करेंगे, देखो ए बी ए बी इसको हम लिख सकते हैं AP और PB, यानी कि AP प्लस PB। तो फर्दर इसको राइट करेंगे, AP को ऐसे ही रखेंगे, AB को लिखेंगे AP plus PB is equal to three over seven. Okay, अब हम क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कराएंगे तो ये हो जाएगा seven A P is equal to three A P plus P B. अंदर मल्टीप्लाई कराएंगे तो three A P plus three P B, ये हो जाएगा सेवन ए पी। ओके, इसको इधर लाएंगे तो ये माइनस हो जाएगा seven A P minus three A P is equal to three P B. Seven A P minus three A P करेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास फोर AP is equal to three P B. Okay, यहाँ से फर्दर हो जाएगा AP over P B is equal to three upon four, यानी कि आप कह सकते हो कि AP ratio P B is equal to three ratio four. कितना हो जाएगा? थ्री रेशियो फोर। अभी हमें ये पता चल गया कि ये जो लाइन है वो किस रेशियो में डिवाइड हो रही है, वो लाइन थ्री रेशियो फोर में डिवाइड हो रही है। ये जो थ्री होगा ये एम वन होगा और ये जो फोर होगा वो एम टू होगा, यानी कि M one ratio M two हमें मिल गया। जब M one ratio M two मिल गया तो M one ratio M two के लिए सेक्शन फार्मूला लगा दीजिए, आपको एक्स वाई की वैल्यू मिल जाएगी। By using section formula for three ratio four, okay, three ratio four मतलब ये हमारा हो जाएगा एम वन और ये हो जाएगा हमारा एम टू। तो वहां पर देखो क्या होता है, x comma y is equal to, यानी कि x coordinate y coordinate, m one x two plus m two x one over m one plus m two comma m one y two plus m two y one over m one plus m two. Okay, this is the formula of x y. आप चाहो तो इसे सेपरेट सेपरेट लिख सकते हो, x is equal to this, y is equal to this. होगा क्या, वैल्यू पुट करेंगे तो देखो एक्स वाई की वैल्यू तो हमें फाइंड करनी है। एम वन हमारे पास थ्री है, एक्स टू हमारे पास देखो ये कोऑर्डिनेट दिया है minus two comma minus two और टू कामा माइनस फोर। तो एक्स टू हमारे पास कितना है टू प्लस एम टू हमारे पास है फोर और एक्स वन हमारे पास है माइनस टू, तो उसको ब्रैकेट में रखेंगे, ये हो जाएगा three plus four comma M one three y two under bracket minus four plus m one four और वाई वन हो जाएगा हमारे पास minus two over three plus four. Further इसको सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा, देखो ये हो जाएगा थ्री टू जा सिक्स, फोर टू जा eight, plus into minus become minus eight over seven. यहां पर हो जाएगा minus twelve plus into minus minus eight over seven. देखो सिक्स प्लस साइन में है, एट माइनस साइन में है, एट बड़ा है तो साइन माइनस का आएगा, एट माइनस सिक्स करेंगे टू हो जाएगा। यहां पर देखो minus twelve minus eight same sign है तो साइन माइनस आएगा, twelve plus eight twenty over seven. तो यहां से एक्स वाई कोऑर्डिनेट कितना आ जाएगा, एक्स वाई कोऑर्डिनेट यहां से आ जाएगा minus two over seven comma minus twenty over seven. तो ये हमारा आंसर होगा इस क्वेश्चन का। तो इतना राइट कर लीजिए, फिर इस video का फाइनल आंसर राइट करते हैं। Thus the coordinate of P is minus two over seven comma minus twenty over seven. This will be our answer. तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि video आपको कैसा लगा। video अगर जरा भी पसंद आया है तो video को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए थैंक यू क्लास।